मुरदबाद उत्तरपेदेश माध्मी शिक्षक संके प्रांती नेतेत के आवाहन पर अपनी लंबित मांगों को पूर करने तु मुरदबाद के शिक्षक करमचारियों ने जिले विद्ध्याले निरिक्षक के कार्याले पर एक दिवसी धन्ना दिया अपनी मांगों का ग्यापन मुख्य मंतिरों शिक्षक मंतरी उत्तरपेदेश को जिरा विद्ध्याले निरिक्षक के माध्यम से भेजा ग्यापन में कहा गया कि संगठन की लंबित मांगों पर अनेको बाद शाषन से वारता होकर सहमती बन चुकी है परन्तु अभी तक शाष में रोजब्याप थे इन सभी मांगों को लेकर एवम संगठन को मजबूत करने के लिए जिला मंतिरी ने समस्थ साथियों का एक जुट होकर मजबूत करने का आवाहन क्या है और मांगे पूरी ना होने पर एक आंदोलन की चैतावनी दी है अज उत्तर प्रदेश माध्यमिक सिच्ण तरसंग के प्रांती नेत्रत्तु के आवान पर पूरे प्रदेश के जितने भी जिला विद्याले में रिछक कार्याले हैं सभी में आज एक साथ धर्ना प्रदर्शंद किया जा रहा है क्योंकि हमारे सिच्छनेतर वर्ग जो माध्मिक विद्यालेयों में कार्यरत हैं नॉन टीचिंग स्टाफ के करमचारी हैं उनकी एक लंबे समय से जो मांगे हैं वो सरकार द्वारा पूरी नहीं की जा रही हैं इससे हमारा जो करमचारी वर्ग है बहुत ही आक्रोसित है आंदोली थै हमारी जो प्रमुख मांगे हैं वो हमारे जो करमचारी सिच्छक पत की योगिता रखते हैं बियड हैं, एल्टी हैं उनको हमारी मांग ये है कि सिच्छक पत पर पदोन्नती दी जाए और दूसरी हमारी प्रमुख मांग ये है कि राज कर्मचारियों को अवकास नगदी करण की सुविधा प्राप्त है लेकिन हम कर्मचारियों को अवकास नगदी करण की सुविधा अभी तक उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा नहीं दी गई है तीसरी हमारी प्रमुख माग है कि जो सरकार ने नई pension ब्यवस्था लागू कर दी एक करमचारियों पर अप्रेल 2005 पांच के बाद जो भी नीक्तियां होई है उन पे नई pension यहोजना लागू की गई है हम सभी करमचारी यह मांग करते हैं कि पुरानी पेंसन बेवस्ता बहाल की जाए